हरे कृष्णा, राधे राधे। निर्जला एकादशी की बहुत सारे शुभकामनाएं सभी लोगों को। ये हमारे ठाकुर जी की पहले जो श्रृंगार किया था वही श्रृंगार दर्शन आप कर रहे हैं। और बहुत समय हो गया हमें श्रृंगार चेंज नहीं कर पाए थे किसी किसी वजह से। और ये देखिए, ये मुकुट मैंने खुद ही बनाया था घर पे और इनका पूरा ड्रेस भी घर पे बना हुआ था। तो आज ये श्रृंगार हम चेंज करेंगे इनकी इस ठाकुर जी का अच्छे से। इनको जब भी मैं श्रृंगार चेंज करती हूँ ठाकुर जी को अच्छे से गीला रुमाल से पोंछ के साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि ये विग्रह को डेली स्नान करवाना ये तो पॉसिबल नहीं होता है। तो इनके हाथ पैर अच्छे से जब रुमाल से साफ़ कर देते हैं तो वो साफ़ हो जाते हैं। और इस तरह से इनकी जब गहने वगैरह मैं चेंज करती हूँ, ज्वेलरी वगैरह, तो एक कटोरे में रखती हूँ ताकि ये खो ना जाए। तो इस बार जो है ठाकुर जी की जो श्रृंगार होगी वो ड्रेसेस जो भेजे हैं वो हिमांशु जी ने भेजे हैं। बहुत प्यारा सा लग रहा है श्रृंगार होने के बाद ठाकुर जी का दर्शन किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, काफ़ी प्यारा लगा। और आप सभी बताना कि कैसे लग रहा है ठाकुर जी का ये दर्शन। जल्दी राधा रानी के भी दर्शन होगी। तो ये देखिए, इनको ये जो ड्रेस है ये पजामी ड्रेस बन के आई थी। और ये इनके ऊपर का जो घाघरा रहता है, छोटा सा जो स्कर्ट रहता है, जो भी बोलते हैं इनको, तो ये वही है। तो अभी स्कर्ट और पजामी हमने पहना दिया है और ये इनकी पटका है। तो देखिए कुछ इस तरह से हम पटका लगाएंगे और देखते हैं पटका को बाद में भी लगा सकते हैं। ये जो है ये कभी मैं कमरबंद के हिसाब से यूज़ करती हूँ, कभी मैं इनको गले में चोकर हार की तरह यूज़ करती हूँ। तो ऐसे करके आप लोग जो है एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं, उससे लुक एकदम अलग हो जाता है। और इस बार ठाकुर जी की श्रृंगार जो होगा वो गोल्डन कलर के ज्वेलरी से होंगे। तो जितना हो सके मैक्सिमम हम गोल्ड गोल्डन ज्वेलरी ही यूज़ करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे जो खाली खाली जगह लग रहा था, यहाँ पे हमने ठाकुर जी के ये नेकलेस पहना दिया है। तो ठाकुर जी के आज के श्रृंगार चलिए आप शुरू करते हैं। कैसे लग रहा है, कैसे दिख रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, सब कुछ आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, देखिए। और जन्माष्टमी भी आ रहे हैं, उसमें उसमें भी आप लोग इस तरह से श्रृंगार कर सकते हैं। ठाकुर जी की अच्छे से श्रृंगार करने से ठाकुर जी बहुत प्यारे, बहुत सुंदर दिखते हैं। तो ये देखिए, हमने जो है इनके कमरबंद भी पहना दिया है, एक माला भी पहना दिया। ये माला मैंने बहुत पहले भी एक बार दिखाया था, मैंने लिया था। थ्री लेयर का एक माला है जिसमें गोल गोल दाने बनी हुई है। तो ये तीन लेयर का माला काफ़ी हेवी लुक देता है और काफ़ी सुंदर दिखता है। और इस बार भगवान जी को हमने अभी इस तरह से ये माला ऐसे पहनाया है।
तो ये इनकी प्रॉपरली लुक इस तरह का आ रहा है, यहाँ से माला ऐसे गया है और एक हाथ के ऊपर से जो चौड़ा कॉइन वाला माला है वो गया है और साथ में कमरबंद है, नेकलेस है, सब कुछ। तो इस तरह से ठाकुर जी का एक लुक आया है जो कि बहुत क्यूट लग रहा है, बहुत प्यारा सा लग रहा है। अब ये जो है झुमका है, कान कान में पहनाएंगे हम। और हमारे जो ठाकुर जी है ये इनके कान में होल नहीं है अलग से, तो जो गम आता है भगवान को ज्वेलरी पहनाने के लिए जो मोम आता है उसके हेल्प से मैं ये पहनाती हूँ। तो ये देखिए, तो इस तरह से मैंने इनको, और ये जल्दी निकलता नहीं है, अच्छे से रहता है काफ़ी, मतलब मैंने काफ़ी दिन से यूज़ कर रही हूँ, मुझे रिज़ल्ट अच्छा लगा और मूर्ति को भी कोई नुकसान नहीं पहुँचती है। तो जब भी मैं ज्वेलरी चेंज करती हूँ तो अच्छे से साफ़ कर देती हूँ। तो अब इनको कंगन वगैरह भी धारण करवा दिया है। तो ये देखिए इनको कंगन भी पहना दिया। आप चाहे तो घर में कंगन बना के भी पहना सकते हैं। और ये एक बिंदी के पत्ते मैंने लिया था, इसमें लम, लंबे आकार की बिंदी है जो कि तिलक जैसा दिखता है। तो ये हमने ठाकुर जी को तिलक लगा दिया। तो देखिए ठाकुर जी के अभी तक का जितना श्रृंगार हुआ है बहुत ही प्यारा दिख रहे हैं, बहुत सुंदर दिख रहे हैं। और इनके रेड ड्रेस में श्रृंगार शायद पहली बार हो रहा है कि दूसरी बार हो रहा है, और काफ़ी सुंदर दिखते हैं रेड ड्रेस में। और ये ठाकुर जी के बाल है, ठाकुर जी के अभी हम बाल लगा दिया है। ये बाल मैंने एमफेज से लिया था, पर अभी जो है एमफेज में ये बाल अवेलेबल नहीं है। किसी को लेना है तो चेक कर सकते हैं, कभी-कभी आते जाते रहते हैं, आउट ऑफ स्टॉक भी दिखाते हैं कभी-कभी। अब हम कोशिश करेंगे ठाकुर जी की पगड़ी बांधने के लिए। ये कपड़े भी हिमांशु जी ने साथ में भेजा था, कुछ मैंने अपने जो नेट वगैरह है वो भी यूज़ किया है पगड़ी बांधने के लिए। तो इस तरह से हमने ठाकुर जी की पगड़ी बांधा है। तो पगड़ी नॉर्मली मैं बनवा ले, बाँध, खुद बांधती हूँ, मतलब बांधती कम हूँ मैं, बन, बाँध, बना लेती हूँ, <laughs> बोल ही नहीं पा रही हूँ, मैं बना लेती हूँ। और इस तरह से, और आज तो बनाना नहीं हो पाया तो आज मैं सोचा कि ठाकुर जी का ऐसा पगड़ी बना लेते हैं। तो देखिए मतलब काफ़ी जल्दी बन गया और काफ़ी अच्छे से बना है। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ठाकुर जी का ये पगड़ी बांध के, मतलब देखने में भी। और ज़्यादा कुछ इनमें डेकोरेशन नहीं भी किया तो अभी भी वो जो इनके कपड़े हैं वो काफ़ी सुंदर है, तो उससे ठाकुर जी के पगड़ी का अच्छा लुक आया है। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा जो सिल्की कपड़े हैं इसमें पगड़ी बांधना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, स्लिप होता है। लेकिन जो इस तरह का नेट है या कॉटन है, जो कपड़े स्लिप नहीं होते हैं, उससे आप अच्छे से पगड़ी बांध सकते हैं। ये देखिए ठाकुर जी की इतनी तक पगड़ी हमने बांध दिया है। अब ये कुछ नेट है मेरे पास जिसमें गोल्डन वर्क किया हुआ है, वो नेट से हम ठाकुर जी के पगड़ी का आगे का पार्ट बांधेंगे। बीच में ये थोड़ा सा मैंने पिन लगाया है ताकि वो पगड़ी निकल ना जाए। देखिए कपाल से मतलब माथे से लेकर पगड़ी का डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा था, तो जब जब हम पिन लगाते हैं तो ठाकुर जी के सर तक वो पिन पहुंचती नहीं है, तो ठाकुर जी को ऐसा चोट लगने की भी कोई टेंशन नहीं रहता है।
तो इस तरह से ये जो है ऊपर का जो हमने डाला ये कपड़े, इसमें ऑलरेडी बहुत अच्छे से गोल्डन वर्क किया हुआ है, जिसकी वजह से लुक काफ़ी अच्छा आ जाता है। तो ये देखिए लगभग बाँध तैयार हो गया है ठाकुर जी के पगड़ी बंध के, और इसमें बहुत जल्दी बांधा इस बार मैंने पगड़ी काफ़ी जल्दी बाँध लिया था। तो आप सभी लोगों को ये कैसे लगा ज़रूर बताना। मैंने तीन चार टुकड़े यूज़ किए हैं पगड़ी बांधने के लिए अलग अलग तरीके से, और आप सभी के सामने पगड़ी बाँध के दिखाया है, बाल के ऊपर ही बाँध के दिखाया है। अच्छा ये तो आप लोगों ने पहचान ही गए होंगे, ये मैंने कमरबंद के हिसाब से ठाकुर जी को दो तीन बार पहनाया है। आज इसको कमरबंद हिसाब से नहीं पहना के मैं इसको पगड़ी में यूज़ कर रही हूँ। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने कैसे एक ही चीज़ को आप अलग अलग जगह पे यूज़ करके अलग अलग लुक दे सकते हैं ठाकुर जी का। और ये पैचेस है, बहुत आसानी से दुकान में मिल जाता है, जिसमें पैचेस को मैंने यहाँ पे इस तरह से पगड़ी के अटैचमेंट के हिसाब से यूज़ किया है। अगर आप घर पे बना सकते तो बहुत अच्छा है, नहीं तो रेडीमेड छोटे छोटे पैचेस मिल जाता है, उसमें आप पिन लगा के इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, जो कि एकदम से जल्दी बन जाएगी और लुक भी बहुत बढ़िया देगा। दोस्तों जन्माष्टमी आने ही वाली है, तो ये छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स जो है ये ठाकुर जी को सजाने में बहुत काम आएगा। और छोटे राधा कृष्णा जी का श्रृंगार अगर किसी को देखना है, किसी के घर में छोटे राधा कृष्णा जी है उनका श्रृंगार देखना है तो ज़रूर बताएँ। तो हम कोशिश करेंगे कि संडे या मंडे छोटे राधा कृष्ण का श्रृंगार देने के लिए। तो ये कुछ इस प्रकार से हमारे ठाकुर जी तैयार हो चुके हैं। निर्जला एकादशी का स्पेशल तैयारी है। और आप सभी लोगों को बता दूँ कि घर में कुछ परेशानियाँ हो गई है, कुछ हमारे गाँव में किसी की डेथ हो गई है, जिसके वजह से अभी हम कुछ पूजा अलग से नहीं कर पा रहे हैं, तो हमारे बासु, गोपाल और राधा रानी की श्रृंगार नहीं दिखा पाएंगे। इनकी श्रृंगार तो जो जब स्नान आदि हो जाएगा उसके बाद ही हम कर पाएंगे। घर के घर में जब ये असुच ख़त्म होगा उसके बाद ही हम कर पाएंगे। ठाकुर जी के श्रृंगार हमने दो तीन दिन पहले करके रखा था, इसीलिए ये वीडियो आप सभी लोगों के साथ शेयर हो पा रही है। और एक अच्छी खबर इसके साथ ये है कि आ, हमारा फिफ्टी के थाउजेंड्स फिफ्टी के सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, पचास हज़ार के बहुत बड़ा सा प्यारा सा फैमिली बनी है। और सभी लोगों को बहुत सारे धन्यवाद। सब लोग इतने अच्छे हैं, इतने सपोर्ट किया है, इतना दिल से सपोर्ट किया है, इसके लिए सभी लोगों को बहुत सारे धन्यवाद, बहुत सारे। और कल मेरा बर्थडे भी है, तो आशा करती हूँ ये सारे फंक्शन के वजह से, ये सारी चीज़ों के वजह से मेरा मन था कि ठाकुर जी को बहुत अच्छे से सजाए, बहुत प्यार से इनको आ, सजाए और आप सभी को दर्शन करवाए। पर कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती है, क्योंकि घर में अब अछूत चल रहा है तो अब पूजा या किसी का श्रृंगार वगैरह नहीं होगा। ठाकुर जी का श्रृंगार पहले हो चुकी थी कि इसीलिए ठाकुर जी का श्रृंगार जो है आप सभी लोगों से मैं शेयर कर पाई।
तो दोस्तों, ठाकुर जी का ये श्रृंगार आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना। मुझे इनकी श्रृंगार बहुत प्यारा लगा, बहुत ही सुंदर लगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखने और फैमिली को और बड़ा करना। साथ में रहे, मिलते हैं कोई एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।